श्री हरिवंश महाराज जी, गुरुदेव मेरा प्रश्न है कि मैं जब प्रातःकाल गुरु मंत्र जाप उपांश करता हूँ तो बार बार जमवाई आना और नींद आना ऐसी समस्या आती है। क्या चलकर घूमते हुए गुरु मंत्र जप कर सकते हैं?
हाँ कर सकते हैं। किसका प्रश्न है? हाँ कर सकते हैं, क्योंकि तमोगुण अभी नष्ट थोड़ी हो गया है, अभी शुद्ध सतोगुण थोड़ी आया है, अभी गुणातीत थोड़ी हुई तो अपना गुण प्रभाव करेगा, तमोगुण अपना प्रभाव करेगा, इतना ही नहीं है। जप में बैठोगे तो काम वेदना आएगी, काम चिंतन आएगा, नाना प्रकार की मलिन वृत्तियाँ आएँगी, ये गुण अपना प्रभाव फेंकेंगे, आपको भजन में रहना है, ये धीरे धीरे सब डिलीट हो जाएँगे, शांत हो जाएँगे, ठीक है?
अपराध तो जैसे वैष्णव अपराध ऐसे कुछ तो।
नहीं नहीं नहीं, ऐसा इससे नहीं, वो फिर भजन ही नहीं चलेगा, भजन ही नहीं चलेगा। वैष्णव अपराध जब हो जाएगा ना तो छाती जलेगी, भजन ही नहीं होगा, भगवत चरणारविंद से विमुक्ता जागृत होने लगेगी, हाय हाय मच जाएगा। ये तो गुणों का प्रभाव होता है, सतोगुण, रजोगुण, तमोगुण, उसके प्रभाव से जिस समय जो गुण हुआ वो प्रभाव आता है। तो आप खूब नाम जप कीजिए, सब शांत हो जाएँगे। चल के करो भजन के लिए, ऐसा नहीं कि हम बैठ के ही करें। अगर हमें नींद आ रही, जमुआई आ रही, परे, तो हम टहल के करते हैं, खड़े हो जाते हैं। हमें भजन करने से मतलब हम खड़े हैं कि बैठे, शरीर की परिस्थिति से कोई उसमें परिवर्तन नहीं पड़ता। चित्त की जुड़ाव कहाँ है? अगर आप पद्मासन में बैठे हो, चित्त से विषयों का चिंतन कर रहे हैं तो बेकार है। और आप खड़े हैं, सोफा में बैठे हैं, लेकिन चित्त भगवदाकार है, सब बढ़िया बात बन गई। चिंतन कहाँ है? तो चिंतन अगर आपको खड़े खड़े चलने में ज्यादा बढ़िया सुविधा लग रहा है तो आप ऐसे करो, टहलते हुए भजन करो, आपका अभ्यास जैसा दृढ़ हो जाए, हाँ उसमें कुछ ऐसा नहीं कि फल की कमी हो जाएगी। जी।
सीमा जी फरीदाबाद से।
राधा वल्लभ श्री।
श्री हरिवंश महाराज जी, महाराज जी मेरा प्रश्न अनन्यता को लेकर है। गुरुदेव, हमारी श्री जी की उपासना में अनन्यता का क्या स्वरूप है? क्या हमें प्रिया और प्रीतम में भी केवल प्रियाजू के अनन्य रहना है? अनन्यता को लेकर मेरे मन में बहुत संकल्प विकल्प होते हैं, जिस कारण प्रिया प्रीतम को भी भेद बुद्धि में देखते हैं।
अभी भजन करो अनन्यता का तो अपने आप स्वरूप आ जाएगा। अभी समझ ही नहीं पाओगी अनन्यता। पहली अनन्यता तो ये समझनी है, ये क्रूरा अपि पापिनो न च सताम संभाष्य दृश्या से सर्वानुवस्ततया निरीक्ष परम स्वाराध्य बुद्धिर्मम। जो क्रूर हैं, पापी हैं, संतों से संभाषण के योग्य नहीं, उनमें भी हमारे प्रभु श्यामा श्याम विराजमान है। पहले ये देखना है, सम्मे सर्वानुवस्तुतया निरीक्ष परम स्वाराध्य बुद्धिर्मम। फिर श्यामा श्याम दो थोड़ी है, एक प्राण, एक मन, एक वयस, एक स्वभाव, खेल के लिए दो है। रसोया परमानंद एक ही द्विधा सदा। श्री राधा कृष्ण रूपाभ्यम तस्यै तस्मै नमो नमः। हमारी प्यारी जू को लालजू प्राण प्यारे हैं, लालजू को प्यारी जू प्राण प्यारी है, और हमें दोनों प्राण प्यारे हैं। तो हमारी अनन्यता श्यामा श्याम के चरणारविंद में है। और हम आगे चल करके स्वरूप क्या है, उससे कैसे सेवा करते हैं, वो सब भाव। पहले तो ये दो अनन्यता लाओ, पहले संपूर्ण जगत में अपने प्रभु को देखने का भाव लाओ, और दूसरे हमारे प्रभु के सिवा हमारा और कोई नहीं है। ये अनन्यता।
जी डर लगता है प्रिया प्रीतम में भेद बुद्धि हो रही है इस बात से अंदर से डर लगता है।
भेद बुद्धि क्यों? हमारी दो आँखें हैं, दृष्टि तो एक है ना। इनमें से कौन प्यारी है, कौन छोटी, कौन बड़ी है, हम ऐसा नहीं कह सकते। मेरे लिए दोनों प्यारी है, पर दृष्टि दोनों की एक है ना। प्रिया प्रीतम में कैसी भेद बुद्धि, क्या भेद बुद्धि होती?
ऐसा लगता है बस प्रिया जो हो गई कृष्ण कृष्ण पुकारते तो उससे लगता है कि नहीं बस राधा ही पुकारना है कुछ।
तो राधा पुकारोगी तो लाल जो मुस्कुरा देंगे, कृष्ण पुकारोगे प्रिया जो मुस्कुरा देंगे। <laughs> आपको प्रिया जी की मुस्कुराहट पसंद है या लाल जी की?
दोनों की।
तो बस फिर राधे श्याम बोलो, क्या परेशानी है? <laughs> अरे ये सब मन के विलास है। <laughs> दो है ही नहीं। उनकी दृष्टि में देखो, उनकी दृष्टि में देखो तो वो सब आए, उनकी दृष्टि में देखो तो वो सब आए। केवल तन है राधा और कृष्ण। मन एक है, प्राण एक है, स्वभाव एक है, रुचि एक है, अवस्था एक है, तत्व एक है। खेल में केवल राधा कृष्ण है। लालजू के हृदय का प्रेम ही श्री जी है। जो श्री कृष्ण चंद्र जी के हृदय का आह्लाद है, वही मूर्तिमान श्री राधा किशोरी जी है। कैसे कैसे अलग हो सकते हैं? नहीं, अभी क्या है कि अभी कोई भजन तो हुआ नहीं डट के, तो ये सब मन प्रपंच रचता रहता है, प्रभु में भी प्रपंच रचता रहता है। अगर हमसे पूछो ना तो हमें लाडली जो प्राण प्यारी है, लेकिन प्राणों से भी अधिक लालजू प्यारे हैं। क्यों? क्योंकि हमारी लाडली जू के प्राण प्यारे हैं, इसलिए हमें लाडली जू से बढ़कर लालजू से प्यार है। अपने प्यारे को जो पसंद हो ना, तो प्यारे की पसंद हमारी पसंद सबसे ज़्यादा होगी, क्योंकि हमारे प्यारे को क्या पसंद है? हमारी प्यारी जू के प्राणनाथ है, हमारी प्यारी जू के सर्वस्व सुख है लालजू, तो लालजू हमारे लिए बहुत अति स्नेहाद उच्चई। अगर हम उच्च स्वर से हा कृष्ण हा कृष्ण पुकारते हैं तो हमारी प्यारी जो मुस्कुरा देते हैं, बस उनकी मुस्कुराहट चाहिए। राधा राधा कहते हैं तो लालजू मुस्कुरा देते हैं, और हम राधा राधा करके लाडली लाल दोनों की मुस्कुराहट लेके उन्हीं की सेवा में पहुँच रहे ये कैसी, हमें तो लगता है कैसी मन की चाल है कि प्रिया प्रीतम में भी ऐसा छोटा बड़ा, प्रिया प्रीतम छोटे बड़े। अरे प्रेम में कोई छोटा बड़ा नहीं होता, प्रेम की जो चेष्टाएँ होती हैं वो इसीलिए पर्दा करके कि ये संसारी लोग नहीं जानेंगे। प्रेम का एक विशुद्ध स्वरूप होता है, प्रेम का एक विशुद्ध स्वरूप होता है, उसको सब प्रेम में छुटाई, अब मतलब वो समझ में नहीं आएगा।
प्रभु सर्वलोक महेश्वर और अर्जुन का रथ हाँक रहे हैं। आप विचार करके देखो, सर्वलोक महेश्वर जिनके एक पार्षद में इतनी सामर्थ्य के अनंत ब्रह्मांडों का सृजन पालन और श्रृंगार कर दे तो एक पार्षद को आज्ञा कर देते, लेकिन आप स्वयं जाकर के सारथी बन के बैठे हैं। आप सोचो जरा, और वो प्रभु अगर हमारी लाडली जी के चरणों में महावर लगा रहे तो कोई आश्चर्य की बात है। वो तो भक्त की लंगोटी धो रहे हैं, अपने प्रेमी जनों के लिए क्या क्या नहीं कर रहे। तो लाडली जी तो प्रेम समुद्र लाल जी के हृदय का मूर्ति मान इसके लिए खूब डट के भजन चाहिए। प्रिया प्रीतम के मार्ग की बातें हम इसीलिए नहीं करते कि पहले भजन करो, पहले भोगों पर विजय तो प्राप्त करो, पहले ककारा तो सीखो परमार्थ का, तब तो आगे बढ़ो। अब सीधे प्रिया प्रीतम की बात, अब ककारा आता नहीं, पीएचडी के ग्रंथ को हल करना चाहो तो कैसे कर पाओगे? ये तो <laughs> बहुत ऊँचा खेल है वृंदावन का। यहाँ न देवैर ब्रह्माद्यैर्न खलु हरिभक्त न सुहृदा दिविर यद्वै राधा मधुपति रहस्यम सुविदितम तयोर दासी भूत्वा तदुपचित केली रस्म हो दुरंता प्रत्याशा हर हर दशोर गोचरितुम। ये तो न बड़े बड़े देवताओं की भी जहाँ पहुँचे, ये वृंदावन धाम है। ये वृंदावन की लीला मत समझो, गुरु को चीला या ऋषि मुनि गए हार जपेजा राधे राधे, बस इसी से पार हो जाएगी। और प्रिया प्रीतम दो नहीं है, दो नहीं है। देखने में दो है, वो एक ही है, दो नहीं है। दो नहीं, आगे चलकर समझ में आएगा, अभी नाम जप करो। जो प्रिय लगे नाम, मत सुनो तुम और किसी की बात। जो नाम प्रिय लगे, अगर आपको राधा राधा प्रिय लग रहा है, राधा राधा जपो। जब मन कह रहा कृष्ण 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 जपो। संसार का पहले चिंतन छोड़ना है, पहले प्रभु का चिंतन पकड़ना है। इन किन प्रकार जैसे हमारा चित्त प्रभु में जुड़े जोड़ो, ये प्रपंच मन की बातें मत मानो। मन कहता राधा राधा तो कहो राधा राधा, हम तो चिल्ला ही रहे राधा राधा। फिर काहे को झंझट पकड़ो ना? खूब नाम जप करो, पहले नाम जप करो डट के, तब समझ में आएगा। जी।
भगवान सिंह जी भरतपुर से। राधे राधे गुरु जी। <clears throat> गुरु जी आप अपने प्रवचनों में कहते हैं कि वृंदावन आने मात्र से उद्धार हो जाता है तो हम वृंदावन आ गए तो क्या हमारा उद्धार संभव है?
अब इस बात को समझना होगा, जब कक्षा प्रारंभ में विद्यार्थी जाता है और वो पार्टी छुईया लेकर के गुंडा ऐसे खींचता है, ऐसे रकील खींच देता है, तो टीचर जानते हो क्या कहते हैं? शाबाश शाबाश, ये टाफी ले, बहुत अच्छा। और बच्चे का उत्साह बढ़ता है। फिर इसके बाद वो साल भर अगर वो उतना ही करता रहे, तो तमाचा मिलता ही, टाफी नहीं मिलती। है? एक साल हो गए वही गुंडा वही रकील, नहीं समझ रहे हो ना? तो वृंदावन आ जाने का मतलब क्या है कि आप आए, आपको सत्संग मिला, सत्संग से आप अपने आचरण सुधार करें तो आपका कल्याण निश्चित, मतलब प्रारंभ यहीं से हो गया। अब आप वृंदावन आ गए हो, फिर जाके मनमानी सब पापाचरण करते हो, भजन नहीं करते, तो भगवान ने कृपा की, धाम बुलाया, सत्संग दिया, इसके बाद तुम सत्संग की अवहेलना करके पापाचरण करो तो फिर दंड की बात समझ में आएगी। जो हम कह देते हैं, वृंदावन आ जाओ, एकमात्र वृंदावन का आश्रय लेने मात्र से भगवत प्राप्ति निश्चित। तो वृंदावन और भगवत प्राप्ति के बीच में जो रास्ता है, वो किलोमीटर हमने नहीं बताए। वो किलोमीटर यहाँ बैठ के बताएँगे। वो सुन रहे हो? किसी की तरफ़ बुरी दृष्टि नहीं करना, मन वचन कर्म से ठीक ठाक कोई नशा नहीं करना, गंदे आचरण। अब ये पढ़ाई शुरू। अब ये वृंदावन में पढ़ाई शुरू। अब भगवत प्राप्ति के लिए आपको तैयारी करवा रहे हैं। अब उसकी तैयारी कर लो। अब ऐसा नहीं कि एकमात्र केवल वृंदावन आ गए, फिर मनमानी पापाचरण किए जाके तो भाई फिर कैसे? चित्त संसार के चिंतन में लगा, भोगों में लगा तो भगवत प्राप्ति कैसे? कठिन हो जाती है ना। इसीलिए कहते हैं एक बार आओ। एक बार आओगे ना तो तुम्हारे पाप नष्ट होंगे, तुम सत्संग सुनोगे। ये सत्संग आपके ऊपर चढ़ बैठेगा, आपका सुधार पक्का करेगा। जैसे वो शब्द गया आपके पास ना कि एक बार वृंदावन आ जाओ तो आ गए ना। अब वृंदावन आके सुन रहे हो कि देखो ऐसा ऐसा करना चाहिए, ऐसा नहीं करना चाहिए, अब उसका सुधार करो। तो भगवान जो पूर्व में पाप हुए, धाम आए हो, संत दर्शन, धाम दर्शन, इससे पाप नष्ट होंगे। और जब साधन करोगे तो भगवत प्राप्ति का रास्ता पुष्ट हो जाएगा। समझ पा रहे हो आप? बुलावे की बात नहीं है, बुलावे की बात है। भगवत प्राप्ति पक्की हो जाएगी, बस नाम न छूटे आपके।
आपको गुरु बनाना चाहता हूँ।
हमारी बात मान लो, चाहे दोस्त बन के मान लो, चाहे आप शिष्य बन के मान लो, चाहे पुत्र बन के मान लो, चाहे जिस भाव से, हमारी बात मान लो, बस तुम्हारा परम कल्याण है। अगर केवल कंठी तिलक लगाने मात्र से भगवत प्राप्ति होती है तो हम ज़बरदस्ती सबके लगा देते कि भैया तुम्हें भगवत प्राप्ति हो जाए। हम
बिना गुरु के उद्धार नहीं होता।
तो हम मान रहे हैं ना, तुम भी मान लो, हम भी मान ले। आए?
बन जाओ।
कैसे बने बाबा जी बोले तो बैठे बताओ, अब कैसे बने बताओ, कैसे बोले कैसे बोले आप बताओ।
गुरु का नाम।
और हाँ तो अब कह रहे राधा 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 राधा, ठीक है, नाम जप करो, राधा राधा नाम जप करो, और कोई नशा न करो, और किसी का बुरा न चाहो, और रोज सत्संग सुनो, भगवान इसी से पार कर देंगे। नाम जप करो, और जब तुम्हारा मन बहुत हो जाए कि नहीं हमको तिलक लगाना है, कंठी बंधवाना है, तो इनसे पूछ लेना चाहे जिस दिन बनवा लो, नाम जप करना। कंठी बंधवाने से केवल भगवत प्राप्ति नहीं होती, भगवान के भजन से, सदाचरणों से होती है। वो बिना कंठी बंधवाए भी आप कर सकते हो। हमारा हमारा लग नहीं, हम इस पे नहीं राजी हैं हम।
घंटा राधा राधा जपता हूँ। नहीं सुबह शाम भी दिन में भी जपता हूँ।
हाँ ये बात, हाँ अच्छा मान लो दोपहर में, दोपहर में शरीर छूट गया तो क्या होगा?
नहीं ऐसे जब जपता ही रहता हूँ वैसे पर कभी कभी जैसे ध्यान छूट जाता।
तो बस पक्का हमारी तुम्हारी दोस्ती पक्की, दोस्ती रखो, बढ़िया बढ़िया दोस्ती है। अब तुम गुरु मानो तो मानो, हम तो सबको दोस्त मानते हैं। हमें सबसे बढ़िया अच्छा लगता है दोस्ती। दोस्ती में होता है कि तुम हमसे बात कर सकते हो, अब उसी से बना डरा बैठा है, हमें ऐसे नहीं। हाँ तुम मानो गुरु, तुम मानते रहो, हमारे लिए सब हित मित्र है, हमारे भगवत स्वरूप है, तो हमारे दोस्त है, हमारे श्री कृष्ण है, हमारे प्रीतम है, हम इस भाव से देखते हैं, सब हमारे प्यारे हैं।
आप मानो, अगर गुरु मानते हो तो आपकी मान्यता है, आप मित्र मानते हो आपकी मान्यता है, कोई संत मानता है, कोई कुछ मानता है, उसकी मान्यता है। हमारी मान्यता में सब मेरे मित्र हैं, सब मेरे दोस्त हैं, मेरे भगवान इन रूपों में आकर मुझे प्यार करते हैं, ये मुझे ठीक है। नाम जप करो, अच्छे आचरण से चलो, और जब तुम्हें लगे कि नहीं हम तभी मानेंगे शिष्य हैं कि कंठी बन जाए तिलक, तो बढ़िया आराम से रज ले लो, तिलक लगा लो, कंठी ले आओ, हम तुम्हें दे दें, बांध लो, ठीक है। राधा राधा जपो, भगवत मार्ग में चलो, बुरा किसी का करो नहीं, इससे ज्यादा भगवान पूजा और नहीं चाहते। सबसे बड़ी पूजा है परहित सरिस धर्म नहीं भाई, किसी को कष्ट ना देना, मन वचन से किसी को पीड़ा ना पहुंचाई जाए, और नाम जप किया जाए, बहुत बढ़िया भगवान की प्राप्ति हो जाएगी, चिंता ना करो, ठीक है।
मैं शाम को एक घंटा राधा राधा करता हूँ तो आपको सामने कर लेता हूँ।
हाँ ठीक है, ये भी बात बढ़िया है।
कृष्ण को सामने कर लेता हूँ, उनके चरण धो के पीता हूँ।
हाँ बहुत बढ़िया है, बहुत अच्छा है, बड़ी कृपा है, आगे बढ़ते जाओगे, ऐसे चलते रहो तो भगवान आगे बढ़ाते चले जाएँगे। वो जब आनंद हृदय में दे देंगे तो हर समय, और पता नहीं भगवान किस पे कब रीझ जाए। बड़े बड़े तपस्वी ऐसे साधारण से वार्ता करने लगे, खेलने लगे, मुनि मन ध्यान धरत नहीं पावत, करत विनोद संग बालक भट्ट। भगवान इतने कृपालु, पता नहीं कब किस पर कौन सी कृपा कर दे। बस पुकारते रहो उनको, उनके हो के उनके पुकारो, फिर उनका चमत्कार देखो, आनंद ही आनंद है। जी।
जितेंद्र द्विवेदी जी झांसी से। श्री हरिवंश महाराज जी।